जय श्री राधे कृष्णा दोस्तों, मैं आपका दोस्त प्रवीण कुमार एक बार फिर से जो है आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। दोस्तों, इसमें बरसात का मौसम चल रहा है और विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ जो है एकदम घेरे हुए बैठी हैं। कोरोना तो चल ही रहा है। अब हमारी इम्यूनिटी सिस्टम जो है कोरोना से लड़ने के लिए जो चाहिए था उससे जो है अधिक इम्यूनिटी और चाहिए हमको, क्योंकि विभिन्न डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया ये सब बीमारियाँ भी आने वाली हैं। अगर इनके साथ किसी को अगर कोरोना हो गया तो समझिए उसको बचना नामुमकिन है। इसलिए रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो हम लोगों की बढ़नी चाहिए बहुत ज़्यादा तीव्रता के साथ। दूसरी कि जब मौसम चेंज होता है इस समय एक बीमारी बहुत चलती, पेट की बीमारी से ही सब बीमारियाँ होती हैं, जिसमें कि लीवर और किडनी इन सब पे हमारा जो है खान पान की वजह से बहुत बुरा प्रभाव पड़ा, जिसमें उनमें कहीं लीवर में गर्मी बढ़ जाए, कहीं एस जी पी टी बढ़ जाएगा, लीवर बढ़ जाएगा। क्यों खान पान फास्ट फूड और ये विभिन्न प्रकार की जो विदेशी आहार हैं उनको खाने से जो है हमारे पेट में विभिन्न प्रकार की दिक्कतें पैदा हो जाती हैं। फिर जो है अंग्रेजी दवाओं के माध्यम से उनको जो हम सही कराने जाते हैं तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, इस समय हर एक पौधा अपने चरम पे होता है, मतलब खिला खिल, खिलने लगता है, हर एक पौधा अंकुरित होने लगता है। जिसमें एक पौधा है लीवर किडनी समस्या के लिए दोस्तों पुनर्नवा, इसका हम लोग आज जो है पहचान करेंगे। उसी तरीके से एक और पौधा होता है, इसके यूट्यूब पे जो है लोग उसको विषखपरा जो घास होती है उसको भी पुनर्नवा बताते हैं। दोनों एक ही जैसे लगते हैं, उन दोनों में अंतर बताऊंगा। और कोई भी दो तीन पौधे अगर देखे जाएं आयुर्वेदिक में प्राकृतिक चिकित्सा व्यवस्था में, तो दो तीन पौधे होते हैं जिनका बहुत मात्रा देख के लेनी पड़ती है। जैसे उसमें एक आग हो गया कौड़ा, एक हो गया धतूरा, या कुछ ऐसे पौधे हैं जो थोड़ा जहरीले माने जाते हैं, उनमें जहरीला नहीं होता, उनमें औषधीय गुण ज़्यादा होते हैं। अब जैसे अब गिलोय हो गई, अब गिलोय में कोई मात्रा ये नहीं है कि जैसे आप ताज़ी ले रहे हैं तो उसमें अगर पाँच एक इंच लेने को आ गया डेढ़ इंच ले लीजिए, आपको नुकसान कर जाएगी, ऐसा नहीं है। इसी प्रकार कोई पौधा अगर थोड़ा कम ज़्यादा, तुलसी की पत्ती अगर पाँच लेनी है, मान लीजिए सात हो जाती तो कोई प्रॉब्लम थोड़ी ना होगी। लेकिन इन सब चीज़ों को अपने विवेकानुसार और जो है उससे कभी नहीं बीमारी तब भी ले लें। अब पुनर्नवा है, गिलोय है, ये तो आप सीजन बल्ले इस समय मिल रही है, ताज़ी अवस्था में अगर आपको कहीं मिल जाती है तो ले लीजिए। शरीर में वो कोशिकाओं को मजबूत करती, जो डैमेज सेल्स हैं उनको भी मजबूत करेगी। पुनर्नवा नाम से ही है कि पुनर्नवा पुनः जीवित हो जाने वाला या पुनः पुनः नवजीवन को प्राप्त करने वाला। तो दोस्तों ये है पुनर्नवा का पौधा। ये देखिए इसके पुष्प गुलाबी कलर के होते हैं, लाल पुनर्नवा है। पुनर्नवा दो प्रकार का होता है, एक सफ़ेद एक लाल। ये लाल पुनर्नवा है, इसी का अधिकांशतया प्रयोग किया जाता है। ये इसके तना है, ये इसके आगे देखिए गुंडी टाइप की लगी होती है, इससे पुष्प निकलते हैं और बीज निकलते हैं। फिर ये ज़मीन पर छैला हुआ होता है। ये हरा और इसका जो तना होता है ये लाल की लाल कलर में, हल्का लाल कलर में होता है। इसकी पत्तियाँ आगे से इस तरीके से नुकीली पत्तियाँ होती हैं और शाखा शाखा युक्त पौधा होता है। ये पत्तियाँ इसकी पहचान लीजिए अच्छी तरीके से। इस समय बरसात का मौसम है, इसलिए यह सभी पत्तियाँ इसकी अच्छी अवस्था में हैं। यह ज़मीन पर कम से कम दो तीन मीटर तक जो है ज़मीन पे ही छैला रहता है, नीचे नीचे, ऊपर ज़्यादा नहीं उठता है। इसका डंठल लाल, पत्तियाँ देख लीजिए, ये पुष्प देख लीजिए, पहचान लीजिए। इसी तरीके से दोस्तों दोस्तों जो होता है विषखपरा, ये देखिए ये विषखपरा घास है। इसका भी जो है पुष्प इसमें गुच्छों में होता है, उसमें देखिए एक सिंगल पुष्प लगा हुआ है गुलाबी कलर का, ये एक सिंगल। पत्तियाँ इसकी इस प्रकार की होती हैं, दोनों में पहचान कर लीजिए। इसकी पत्तियाँ देखिए आगे नुकीली, उसकी गोल गोल हल्की होती हैं और उसका डंठल हरा होता है पूरा। और ये पुष्प देखिए इसका सिंगल होता है, इसका पुष्प गुच्छे में होता है। इसको लोग यूट्यूब पे बहुत सारे लोगों ने पुनर्नवा बताया है। ये विषखपरा घास है दोस्तों। तो दोनों आप अंतर पहचान गए। पुनर्नवा कम मात्रा में मिलता है, ये विषखपरा घास आप जहाँ देखेंगे जहाँ देखेंगे बरसात में हर जगह आपको उपलब्ध हो जाएगी। इसका डंठल ये ज़मीन का दो तीन मीटर, ये ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा एक आध डेढ़ फुट तक का विषखपरा घास होती है। इसको अच्छी तरीके से पहचान लीजिए, ये विषखपरा घास है। इसकी ये पुनर्नवा जो गुलाबी लाल डंठल ये पुष्प है। दोनों में अंतर करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि मिलता जुलता ही होता है। बहुत लोग जो विषखपरा घास को पुनर्नवा बताने लगते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी लोग इसको पुनर्नवा को बहुत ही भली भांति और अच्छी तरीके से पहचान गए होंगे और पुनर्नवा विषखपरा में अंतर भी जान गए होंगे। दोस्तों पुनर्नवा का पूरा जो है पंचांग उपयोग किया जाता है औषधि कार्यों में। पंचांग का अर्थ होता है इसका पत्ते, तना, फल, फूल, जड़ सब। अधिकतर जो पौधे ज़मीन पर छैले रहते हैं उनका पंचांग ही उपयोग किया जाता है औषधि कार्यों में, पूरा पूरा पौधा यूजफुल होता है। दोस्तों यह मूत्रल होता है या किडनी को उत्तेजित करके जो है जितने हमारे शरीर में अपशिष्ट पदार्थ हो गए हैं जो भी, उनको जो है मूत्र के माध्यम से जो है शरीर से बाहर निकाल देता है। इसलिए या जो है हमारी जो किडनी में पथरी होती है या पीलिया हो गई हमको, उसमें बहुत अच्छा कार्य करता है। या जो है मोटापे को जो अपशिष्ट पदार्थ है उनमें जो मोटापे को भी कम करेगा। युवा बनाने में जैसे नाम से ही विदित होता है, आपको जो डेड सेल्स हैं उनको जो है पुनर्जीवित करेगा। आँखों में भी आँखों की रोशनी बढ़ाने में मदद करेगा। यह हमारे जो शरीर में बढ़ी हुई कफ वात को नॉर्मल करता है और सूजन, बवासीर, पीलिया इन सब लोगों में लाभ करता है। इसी के उपयोग से जो है पुनर्नवा क्वाथ, पुनर्नवा मंडूर, पुनर्नवा मूत्र घनवट, मूल घनवटी, पुनर्नवा चूर्ण, पुनर्नवा गुग्गुल, पुनर्नवा रिष्ट, पुनर्नवा रसायन आदि औषधियाँ बनाई जाती हैं। तो दोस्तों जब यह ये सब जो दवाइयाँ ये तो एक जब कहीं नहीं उपलब्ध होता तो इससे लिए यह बनाई जाती हैं, लेकिन जब यह ताज़ी अवस्था में हमें मिल जाए तो उसका हम ताज़ा ही उपयोग करें तो वह उन औषधियों से कई गुना कई गुना ज़्यादा लाभकारी होता है। क्योंकि जब जीवित कोशिका, क्योंकि पेड़ पौधों में भी जीवन होता है तो जब जीवित कोशिका हमारे जीवित शरीर में जाती है तो वह कई गुना ज़्यादा लाभ करती है। तो आइए दोस्तों, हम इन सब प्रकृति द्वारा प्रदत्त औषधीय और दैवीय पेड़ पौधों को अपने जीवन में उपयोग करें और अपने जीवन को निरोगी बनाएं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद।